बिहार में कैबिनेट विस्तार पर संशा है अब नहीं होगा कैबिनेट विस्तार सीम नितीश ने दिये संकेद स्यम नितीश से जब पूछा गया कि कैबिनेट विस्तार का क्या होगा उन्होंने कहा कि अभी कोई बात नहीं है किसी भी तरह की विस्तार की तो अब नहीं होगा कैबिनेट विस्तार स्विम नितीश कुबार ने संकेद दे दिये हैं कि किसी भी तरह के कैबिनेट विस्तार की कोई संभावना फिल हाल नहीं है स्विम नितीश ने दिये हैं ये संकेद बड़ी बात है पत्त्रकारों से बाचीत के दोरान सिम नतीश ने कहा कि अभी किसी भी तरह के क्याबिनिट विस्तार पर संशे नहीं इस खबर पर जारा जानकारी के साथ अवनीश जोड़े हैं जब नतीश कुमार ने कहा कि किसी भी तरह के कैबिनिट विस्तार की कोई बात नहीं है तो क्या ये एक तरह का संकेत दिया जा रहा है हाँ बिल्कुल देखें आज मकूद नतीश कुमार कारकर में पहुंचे थे 15 जियाल उपाद्याएक के जहनती शमरों में और उसके साथ विहार के जिप्रिस्यम पिजश्वी यादो भी मौझूद रहें दोनों एक साथ देखें और कैबिनिट विस्तार पर जब हम सभी ने उनसे सवाल किया तो उनने चीजे तोर पर टाल दिया थी अब कितना कैबिनिट विस्तार होगा बहुत हो गया है अब जो है पार्टी जो है चुनावी मोड में है लोकसभा चुनाओं है और चुनाओं से अब पहले हमें लगता है कि अब निशी सरकार जो है वो कैबिनिट विस्तार नहीं चाहती है अगर कैबिनिट विस्तार होता है तो मुख्रम देशिश कुमार इस तरह की बातों को सरजनिक रूप से नहीं कहते लेकिन आज उन्होंने मीडिया के तवालों को जबाव देशिए तो रुपे खाहा कि अब कितना कैबिनिट विस्तार होगा काफी विस्तार हो चुका है तो विलाल कैबिनिट विस्तार संभव होता नहीं दिख रहा है यानि कि सारी चर्चाओं पर पूर्ण विराम लगा दिया है मुक्यमंत रुटी शुक्मार ने बहुत बहुत शुक्रे आपका वनेशिए